हाई गर्ल्ज। आज हम जिस बारे में बात करेंगे वो है बेसिक फेस मेकप। स्टेप नमबर वान, चहरे को प्रेप करें। मैं अपने चहरे को प्रेप करती हूं लाकमे सीसी क्रीम से, जो मेरे फेवरिट प्रडाक्स में से एक है। Step No. 2 Concealer अब concealer और foundation के बीच फर्क क्या है? कि concealer को आँखों के नीचे और दाग धबुम पर लगाते हैं और foundation को पूरे चहरे पर आईए अब आपको दिखाती हूँ कि concealer को कैसे लगाते हैं सबसे इची बात यह है कि इसमें SPF है तो इस concealer को अपनी कलाई के पीछे लीजिए इसे ऐसे इस्तमाल करना आसान हो जाता है इसे आँखों के नीचे थप थपाएं और इसे याद रहे तब तक थप थपाना है जब तक ये skin में गायब न हो जाए बाहर की ओर लगाना ना भूलें और कोई अंचाहे दाग धबे की परिशानी हो जैसे की मानलो यहाँ पर है तो थोड़ा सा concealer लें और बस हलका सा थप थपाना है जहां दाग हो ये हो गया step 2 पूरा step number 3 flawless skin के लिए हम foundation इस्तमाल करेंगे थोड़ा सा कलाई के पीछे लें और अब हम लेंगे मेरा फेवरिट foundation ब्रश और उस पर थोड़ा सा प्राड़ाक लीजिए याद से excess निकाल दीजिए और फिर पूरे चेहरे पर dots लगाईए और उन्हें ब्लेंड कीजिए अब step number 4 foundation सेट करने के लिए ताकि वो निकले नहीं मैं इस्तमाल करूँगी compact इसे बस थप थपाएं step number 5 थोड़े से color के लिए मुझे चाहिए जरा सा blush and a smile और जैसा की आप देख रही हैं मैं इसे बिलकुल rub नहीं कर रही हूँ बस हलकी से थप थपा रही हूँ cheekbones की line से उपर और इतना होने के बाद बस अपना brush लें और अपने हाथ के अंदर की और घिसकर extra powder को निकाल दें और इससे blush को एक जैसा कर दें ताकि धब्बे या patches नजर नाएं लो हो गया blush वाले गाल लो अब मैं बिलकुल तयार हूँ अपने make-up के लिए जैसा कि मैंने कहा था face make-up या base make-up वेहद जरूरी है क्योंकि ये वो बुनियाद है जिस पर आप अपना make-up लगाती है इसलिए आराम से करें पर सही करें इस लोग को शॉप करने के लिए यहां क्लिक करें